नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अतुल और ये हैं Moto Edge 40 दोस्तों गर आपने इस फोन को पर्चेस किया है या अगर आप इस फोन को पर्चेस करने वाले हो तो जैसे आप अपने फोन में सेटप कम्लिट करोगे आपको तुरंट चेंज करनी है ये 20 सेडिंग्स इन सभी 20 सेडिंग् काफी जरूरी है आपके फोन के सेफटी, सिकुरेटी, प्राइवेसी और प्रोड़क्टिविटी के लिए तो अगर आप अपने फोन को बहेतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है इससे भी 20 सेडिंग्स तो आइए दोस्तों चेंज करते हैं उनसे भी अपने फोन में बिना किसी आपको डाउनलोड किए, वाट्साप के डिलेट कियागी मेसेज को काफी असा निसे रिट कर सकते हो तो उसे इन्याबल करने के लिए आपको जाना है शेडिंग्स में, नोटिफिकिशन में, नोटिफिकिशन हिस्टरी को ओपन करना है आपको इस और आप देखोगे time के साथ यहाँ पे message शो किया जाएगा कि उस बंदे ने कौन से message send किये थे आप यहाँ पे उसे read कर सकते है उस तरीके से इसे read करने का और एक तरीका है आपको home page पे long tap करना है जाना है widget में settings पे tap कीजी रहा settings आपको उस पे tap करके इस पे long tap करके drop करना है फिर आपको यहाँ पे notification log पे tap कीजीए अब आपको के वाल one tap करना है इस पे आप देख पाओगे वो message जो भी delete के गये थे message यहाँ पे show करेंगे आप देख सकते हो तो इन्हें read करना काफी आसान है आप अपने phone में phone info के hidden menu को भी access कर सकते हो तो उसके लिए आपको dial pad में जाना है dial करना है star hash star hash 4636 hash star और यहाँ पे आप देखोगे यह है phone info का hidden menu phone information के settings के जरिए आप अपने phone में 5G को force कर सकते हो मतलब कि आपके phone में हमेशा 5G ही run करेगा 4G पे आपका phone switch नहीं होगा तो उसके लिए आपको यहाँ पे network type पे ट्याप करना है और यहाँ पे है nr only इस पे किजिए selection मतलब कि अब मेरे phone में हमेशा 5G ही रहेगा 4G पे मेरा network कभी भी switch नहीं होगा बाग इन में से आपको किसी भी settings को touch नहीं करना है इसके लबा usage states में जाकर आप यहाँ पे check कर सकते हो कि last time आपने कौन सा app यूज़ किया था कितने बज़े यूज़ किया था कितने time के लिए उस app को अब तक आपने यूज़ किया है यहाँ पे आपको मिलेगा पूरा data इस phone को power off करने का तरीका थोड़ा अलग है क्योंकि आपको power button, volume up दोनों को एक साथ press करना पड़ता है उसके बाद आपको मिलता यह power menu जहां से आप अपने phone को power off or restart कर सकते हो हलाग कि अगर आप चाहते हो आपको दो button पर press नहीं करना है इसके बाद आपको दो button पर press करने की जरूत नहीं है बस आपको power button पर ही press करना है long press किजिए power menu को access करने के लिए आप इस phone में live wallpaper को set कर सकते हो और ओ भी अलग-अलग effect के साथ तो उसे enable करने के लिए आपको home page पर long tap करना है जाना है wallpaper में फिर आपको tap करना है curated image पर change wallpaper पर नीचे होगा live wallpaper इस पर tap कीजिए customize wallpaper और आपको करना है फिर tick पर tap आप देख पा रहे हो ये live wallpaper set हो चुगा है लेकिन अगर आपको animation को change करना हुआ तो आपको long tap करना है जाना है wallpaper में किसी भी एक photo पर tap कीजिए यहाँ पर होगा customize का option tap कीजिए और यहाँ पर आपको भी लेंगे अलग-अलग effect जैसे कि zoom, sway, ripple, blur और brightness में सट करूँगा ripple पर और फिर आपको tick पर tap करना है जो wallpaper इस तरीके से आपको मिलेगा और यहाँ पर होगा इस तरीके से ये effect animation आप अपने phone में icon को customize कर सकते हो मतलब की icon की size और shape को change कर सकते हो तो आपको home page पे long tap करना है जाना है home settings में और यहाँ पर होगा icon size इस पर tap कीजिए इसके तरी आप icon की size को change कर सकते हो में करूँगा small पे इसके अलावा अगर आपको icon के shape को change करना हुआ तो आपको home page पे long tap करना है जाना है personalize में और यहाँ पर होगा icon का option इह रहा icon shape आपको जो shape चूज़ करना है उसे choose कीजिए फिर आपको करना है टीक पे tap तो आप देखोगे icon का जो shape है वो change हो जुका है shape इस तरीके से अब आपको show करेगा आपके home page पे और app drawer में इस phone में आपको मिलता है pick display का feature तो आपके phone में जब display off होता है तब अगर आप उस पे one tap करोगे तो आपको show करेगा battery level, clock widget, fingerprint icon और notification icon आप इस widget को भी change कर सकते हो आपको इस पे long tap करना है और आपको swipe करना है आपको जिस widget को set करना है उस पे tap कीजिए इसके लगा जो आप animation ने fingerprint का उसे भी change कर सकते हो तो आपको home page पे long tap करना है जाना है परस्नलाइज में और यहाँ पे होगा fingerprint animation इस पे tap कीजिए आपको भी लेंगे तीन animation radial wave इस तरीके से boomerang और यह है chroma dial माल लेदे मेने set की है chroma dial पे तो आप देखोगे इस तरीके से अब आपको fingerprint animation शो करेगा यह है chroma dial pick display की और एक अच्छे बात यह है कि जब भी आपके phone में कोई भी नई notification आती है तो आपके phone में pick display on हो जदा है तो आप देखोगे इस तरीके से यह on हो जाएगा और जो भी message आया है उसका icon आपको show करेगा और अगर आप इस icon पे long tap करोगे तो आप उस message correct कर सकते हो बीना app को open किये और आपको बिलेंगे यहाप पे अलग-लग option आप इसे drag करके जिस option पे drop करोगे वही option open हो जाएगा अगर मैं करूँगा त्विक reply तो आप देखोगे अब यहाप पे आप reply कर पाओगे बीना app को open किये इतना है नहीं अगर आप इस पे long tap करके fingerprint icon पे drop करोगे तो जो app होगा open हो जाएगा directly अगर आपके phone में pick display का feature का आप नहीं कर रहा है तो आपको जाना है settings में डिस्प्ले में यहाँ पे होगा pick display आपको इसे open करना है इसे on कीजिए जाई settings में और यह जो option है एनी मरे डी background आपको इसे off करना है ताकि battery जाता हो इसना हो इसे on करने पे कई बार ऐसा होता है कि कई सारे apps आपके phone में background में run कर रहे होते लेकिन आपको पता नहीं होता तो अगर आपको जानना हुआ कि आपके phone में कौन-कौन से apps ऐसे है जो अभी भी background में run कर रहे है तो उसे check करने के लिए आपको जाना है control center में और यहाँ पे नीचे होगा one app is active ऐसा लिखा होगा तो आपको simply stop it app करना है तो जो app होगा अब background में run नहीं करेगा मतलब कि अब background में उसे आपके कारण कोई भी battery उस नहीं होगी आपके phone में आप जब भी किसी भी app में या website में login करते हो तो आपको पता होगा security and privacy में privacy में privacy controls में और यह रहा show passwords आपको इसे off करना है इसके बाद अगर आप enter करोगे password को तो password box में अब आपके later show नहीं करेंगे कि वाल show करेगा dots इस तरीके से आप इस phone में notch को भी hide कर सकते हो अगर आपको notch को कभी भी hide करना हुआ तो उसके लिए आपको जाना है settings में about phone में सबसे नीचे आपको मिलेगा build number आपको इसमें लगाता 7 times tap करना है 1,2,3,4,5,6,7 फिर जाएए back और आपको जाना है system में और यहाँ पे होगा नए option developer options का आपको इसे open करना है नीचे आईए और आपको मिलेगा यह option display cutout का आपको इसमें ट्याप करना है और करना है hide आप देखोगे जो notch है अब hide हो चुका है इस तरीके से आप जब चाहिए तब notch को hide या unhide कर सकते हो अगर आपको पहले की तरह करना हुआ तो किजिए device default इस phone में आपको मिलता है multi volume का feature मतलब कि आप multiple apps के volume को अलग-अलग तरीके से set कर सकते हो तो उसके लिए आपको जाना है settings में sounds and vibration में और यहाँ पे होगा multi volume आपको इसे open करके इसे on करना है तो यह है chrome और यह है youtube तो दोनों को मैंने साथ में play किया ठीके अब अगर मैं volume अटन पे press करूँगा तो आप देखोगे यहाँ पे show करेंगे दो icon एक है youtube के लिए और एक है chrome के लिए तो youtube में जो play कर रहा हो media उसके लिए अलग से volume set होगा और जो chrome में play हो रहा है उसके लिए अलग से volume set क्या गया है आप देख सकते हो अगर आप शाहते हो back camera से हमेशा 50 MP में और front camera से हमेशा 32 MP में photo capture हो तो आप ऐसा भी enable कर सकते हो तो आपको जाना है camera app में more में जाईए और यहाँ पे होगा 50 लिखा हुआ आपको इस पे tap करना है अब आप इस mode में कोई भी photo capture करोगे तो capture होगी 50 megapixel में इसके लवा selfie के लिए आपको जाना है settings में photos का option है इस पे tap कीजिए front photo resolution इस पे tap कीजिए और आपको set करना है high पे तो जो photo है selfie photo आपकी capture होगी 32 megapixel में क्या आपको पता है आप अपने phone के camera से bokeh video recording कर सकते हो मतलब कि background को blur करके video recording कर सकते हो तो उसके लिए आपको जाना है camera app में video mode में और यहाँ पे होगा portrait का icon आपको इस पे tap करना है और यहाँ पे होंगे blur करने के लिए scale तो आप इससे अगर बढ़ा होगे तो background ज़्यादा blur होगा इससे कम करोगे तो background कम blur होगा इस तरी के से आप अलग-अलग blur level को set करके bokei video recording कर सकते हो अलग-अलग format में भी HD, Full HD या 4K इस phone में आपको मिलता है back tap का feature जिसे केते है quick launch तो आप अपने phone के backside में double tap करोगे तो अलग-अलग actions और app को open कर सकते हो जैसे कि minute set किया है screenshot के लिए तो आप अपने हिसाब से कोई भी action app को assign कर सकते हो आपको जाना है settings में gestures में quick launch को आपको open करना है इससे own करना है जाना है settings में आपको जिस section को set करना है उससे set कीजिए जैसे की screenshot, music, screen recorder या आप अपने इसाब से किसे भी app को open कर सकते हो तो आपको मान लेते set करना है किसी app को जैसे की whatsapp तो अगर मैं double tap करूँगा तो मेरे phone में whatsapp open होगा आप देख सकते हो इस phone में आपको मिलता है edge lighting का feature मतलब कि आपके phone में अगर कोई भी call आएगा कोई भी notification आएगी या कोई भी alarm ले होगा तो आपको मिलेगा आपके phone में edge lighting effect अलग-अलग color के साथ तो इसे own करने के लिए homepage पे long tap कीजिए personalize पे tap कीजिए और यहाँ पे होगा नीचे edge lighting इरहा edge light आपको इसे open करना है आपको अपने हिसाब से गई भी color set करना है अगर आप रखो एक auto पे तो आपके हिसाब से color show होगा आप अपने हिसाब से भी color को set कर सकते हो इसके लावा call, alarm और यह है notification आप तिनों के लिए own कर सकते हो और अगर आपको इस feature को कुछ समय के लिए use नहीं करना है तो आपको यहाँ पे time set करना है जो time आपके हिसाब करोगे आपको यहाँ पे टिक करना है तो मैंने पहले ही कर लिया है अगर आपको इनमें से किसी को remove करना हुआ तो minus sign पे tap कीजिए add करने के लिए आपको इसे किसे टिक करना यह है apps यह है tools यहाँ पे आप इसे भी own कर सकते हो और आप इनका order भी change कर सकते हो आपको किसी भी icon पे long tap करके track करना है इनके order को change करने के लिए आगी पीछे करने के लिए जिस order में यहाँ पे शो कर रहे है उसी order में sidebar में show करेंगे तो इसे access करने के लिए आपको line पे swipe करना है और आप देख पाओगे यहाँ पे icon शो करने के तो यहाँ पे है Trinshot का toggle इसके लावा Trins recording का toggle भी आपको मिल जाएगा तो shortcut और जो app से आप इस तरह के से sidebar को access करके open कर सकते हो free phone window में हमेशा के लिए अब जब भी किसी भी आपको split window में open करते हो तो आपको पता होगा आपको इस तरह किसी इसे open करना है जाएंगे इस तरह किसी उपर नीचे सेम तरीके से अगर आप किसी भी आपको open करोगे free phone window में तो आपको यहाँ पे मिलते हैं कुछ hidden setting जैसे कि उपर में यहाँ पे तीन आइकान शो करेंगे minimize, maximize और यहाँ पे close का button है आलाग कि आप इन्हें hide कर सकते हो hide करने के लिए आपको इस line पे double tap करना है जो menu होंगे hide हो जाएंगे अगर आपको फिर से उस menu को देखना हुआ तो double tap कीजिए इस तरह किसे आप उस menu को hide and hide कर सकते हो बड़ी आसनी से आप इसके size भी change कर सकते हो इस तरह किसे और यह maximize यह minimize अगर आप इसे करोगे minimize तो इस तरह किसे hide हो जाएगा और आप इसे जहां पर चाहां पर move कर सकते हो और इसे remove करने के लिए track किजी नीचे bean में माल लेते हैं आपका phone lock है और इसे में अगर आपको quickly अपने phone में camera को launch करना हुआ तो आपको twist करना है दो बार ऐसे आपके phone में camera open होगा तो इसे कहते है quick capture इसे on करने के लिए जाना है settings में gesture में यह है quick capture आपको इसे on करना है इसके लाव अगर आपका phone lock होता है ऐसे में आपको quickly अपने phone में torch को open करना हुआ तो आपको दो बार ऐसे karate chop करना है आपके phone में open होगा torch इसे ओप करने के लिए फिर से दो बार karate chop कीजिए इस तरह किसे आप torch को on off कर सकते हो इसे कहते है quick torch या fast torch इसे on करने के लिए जाना है same settings में gesture में और यह है fast torch इसे भी आपको करना है on इस phone में आपको मिलता है optimize charging का feature तो इसे on करने के लिए आपको जाना है settings में battery में optimize charging में और आपको इसे on करना है okay किजिए आप कितने time के लिए अपने phone को plug-in करते हो कब उसे unplug करते हो उस तरह के से charging pattern को learn किया जाएगा तो आपका phone 80% तक quickly charge होगा लेकिन last वाल जो 20% होगे वो आपके phone को unplug करने से पहले charge होगे मतलब कि अगर आप अपने phone को और नेट charging करते हो राद भर charging करते हो तो आपको इस option को on करना है ताकि आपके phone में battery health लंबे समय तक अच्छी रहे दोस्तो तो यह था इस वीडियो में अगर आपको भी भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मेसेज़ कर सकते हो इस वीडियो को देखने के लिए धन्नेवाद दोस्तो